तो भाई कैंडी क्रश जैसे इजी पीजी गेम तो हर कोई खेल लेता है, लेकिन अगर आप एक hardcore gamer हो एंड आप कुछ तूफानी ट्राई करना चाहते हो ना, तो भाई ये वीडियो पूरी देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं पांच ऐसे सोल्स लाइक गेम लेके आया हूँ जो कि आपको कीबोर्ड तोड़ने के लिए मजबूर कर देंगे। तो अगर आपका कीबोर्ड पुराना हो रहा है एंड आप चाहते हो कि जल्दी से जल्दी आपका कीबोर्ड टूट जाए, तो प्लीज इस वीडियो को पूरी देखना। एंड अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक के बारे में बात करना। तो यार इस लिस्ट का जो सबसे पहला गेम है वो है नियो। अब देखो यार, जब भी Souls like games की बात आती है तो मोस्टली जितने भी गेम्स होते हैं ना, वो या तो अमेरिकन या जो ब्रिटिश वगैरह ये कल्चर है ना, उनके ऊपर ही बेस्ड होते हैं। बट अगर आपको कोई एक ऐसा गेम चाहिए जो कि एशियन जापानीज कल्चर के ऊपर बेस्ड हो, तो भाई आपको निहो जरूर से ट्राई करना चाहिए। निहो 2017 के अंदर आया एक सोल्स लाइक गेम है जो कि रिलीज किया गया था PlayStation 4 के ऊपर। शुरू में तो ये जो गेम था ना वो PlayStation एक्सक्लूसिव था, लेकिन बाद में इसको विंडोज के ऊपर भी रिलीज कर दिया गया। तो अगर आपके पास PlayStation नहीं है तो कोई नहीं, आप अपने PC के ऊपर भी इस गेम को एंजॉय कर सकते हो। तो यार मैं तो इतना ही बोलूंगा कि इस गेम को आप जरूर से ट्राई करना, क्योंकि ऐसे हैक एंड स्लैश गेम्स बहुत ही कम मिलते हैं जिनके अंदर अपने को Souls like games के एलिमेंट्स देखने को मिले। प्लस इस गेम के जो विजुअल्स है ना भाई, वो भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया है, गेम प्ले मैकेनिक्स भी बहुत ही ज्यादा शानदार है। तो अगर आपको कोई एक ऐसा गेम ढूंढना है जो कि dark souls वगैरह इनकी तरह हो एंड उसकी जो रिक्वायरमेंट्स है ना वो भी बहुत ही कम हो, तो भाई एक बार निहो जरूर से ट्राई करना, ये मेरी रिकमेंडेशन है आप लोगों के लिए। तो चलो यार अब मूव करते हैं इस लिस्ट के सेकंड गेम की तरफ। तो यार इस लिस्ट का जो सेकंड गेम है वो है the surge 2। तो यार अगर आप एंशिएंट टाइम में सेट Souls like games खेल खेल के पक चुके हो तो अब आपको कुछ नया एंड रिफ्रेशिंग ट्राई करना चाहिए। तो अगर आप कुछ नया ट्राई करना चाहते हो तो भाई the surge 2 जरूर से ट्राई करना। ये जो गेम है ना वो साइबर पंक इरा के अंदर सेट है, मतलब आप इस गेम के अंदर रोबोट से फाइट करोगे। जी हाँ, मैं सही बोल रहा हूँ, इसके अंदर आपको ये राक्षस वगैरह या ये बड़े बड़े मॉन्स्टर वगैरह ये देखने को नहीं मिलेंगे। आप इसके अंदर मेटल से बने हुए जायंटिक रोबोट से फाइट करोगे, जो कि आपको सच में बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग सा फील देगा। प्लस इसके जो गेम प्ले मैकेनिक्स है ना भाई, वो भी बहुत ही ज़्यादा एडिक्टिव एंड बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है, तो आपको इरिटेट सा फील नहीं होगा। इसी के साथ अगर अपन बात करें ग्राफिक्स के मामले में, तो भाई इस गेम के जो ग्राफिक्स है ना वो भी टॉप नॉच है, मतलब आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप कोई दो तीन साल पुराना गेम खेल रहे हो। तो भाई अगर आपके पास लो एंड PC या मिड एंड PC है ना, तो उसके अंदर भी ये गेम बहुत ही अच्छे से काम करेगा। बाकी एक चीज मैं और बता देता हूँ कि ये जो गेम है ना वो स्टीम के ऊपर सेल में आता रहता है, मतलब आप सर्ज वन एंड सर्ज टू दोनों को बहुत ही सस्ते में खरीद सकते हो। तो अगर आपको कुछ यूनिक एंड कुछ रिफ्रेशिंग ट्राई करना है तो the surge to जरूर से ट्राई करना। तो चलो यार अब मूव करते हैं इस लिस्ट के थर्ड गेम की तरफ। तो यार इस लिस्ट का जो थर्ड गेम है ना वो है lords of fallen. अब भाई मैंने lords of fallen बोल दिया तो ये मत सोचना कि जो अभी रिसेंटली रिलीज हुआ है वो वाला गेम।
जी नहीं, मैं पहले वाले गेम की बात कर रहा हूँ जो कि 2014 के अंदर आया था। तो भाई सोल्स लाइक जॉनरे के अंदर अगर आपको कोई एक ऐसा गेम ट्राई करना है जो कि मतलब भगवानों के टाइम के अंदर सेट हो, तो भाई आपको जो Lords of the Fallen one है ना, वो जरूर से ट्राई करना चाहिए। इस गेम के अंदर भी आप बड़े बड़े मॉन्स्टर्स या बड़े बड़े बॉस वगैरह ये है ना, उनसे फाइट करोगे। बट एक चीज दिमाग के अंदर बैठा के रखना कि इस गेम का जो कॉम्बैट सिस्टम है ना भाई, वो बहुत ही ज्यादा स्लो एंड बहुत ही ज्यादा टैक्टिकल है। तो ये उम्मीद मत करना कि इस गेम के अंदर जो एक्शन वगैरह ये होगा वो फास्ट पेस्ड होगा। इस गेम का एनिमेशन बहुत ही ज्यादा स्लो है एंड कई लोगों को ये इरिटेट भी कर सकते हैं। प्लस इस गेम को कंप्लीट करने के लिए आपको पेशेंस चाहिए, मतलब बिना पेशेंस के आप इस गेम को बिल्कुल भी कंप्लीट नहीं कर पाओगे, ये मैं गारंटीड बोल सकता हूँ। क्योंकि यार ये चीज मेरे साथ हुई थी, मैंने इस गेम को खरीद तो लिया था लेकिन इस गेम को मैं कंप्लीट नहीं कर पाया था। फिर खरीदने के तीन साल बाद मैंने इस गेम को कंप्लीट किया। तो भाई मैं तो इतना ही बोलूंगा कि अगर आपके अंदर पेशेंस है एंड कुछ तूफानी ट्राई करना चाहते हो तो भाई आप Lords of the Fallen first वाला गेम जरूर से ट्राई करना। ये गेम स्टीम के ऊपर आपको सौ से डेढ़ सौ रुपए के बीच में देखने को मिल जाएगा जब सेल के ऊपर आता है तो। तो अगर आप खेलना चाहो तो इसको विश लिस्ट में डाल देना। तो चलो यार अब मूव करते हैं इस लिस्ट के फोर्थ गेम की तरफ। तो यार इस लिस्ट का जो फोर्थ गेम है वो है कोड वेन. अब देखो यार आपने बहुत सारे सोल्स लाइक गेम्स खेले होंगे, लेकिन ये जो गेम है ना कोड वेन, वो उनमें सबसे यूनिक होने वाला है, क्योंकि इस गेम के अंदर आपको एनिमे वाले कैरेक्टर्स देखने को मिलने वाले हैं। मतलब एनिमे वाला सोल्स लाइक गेम है ये। तो अगर आपको एनिमे देखना पसंद है एंड आप उनसे सिमिलर कोई एक ऐसा गेम खेलना चाहते हो जो कि बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट हो, तो भाई कोड वेन आपके लिए ही बना है। आपको इस गेम को जरूर से ट्राई करना चाहिए। इस गेम के अंदर भी आपको डिफरेंट डिफरेंट एंड स्केरी से मॉन्स्टर्स देखने को मिलेंगे, प्लस बॉस फाइट्स वगैरह ये भी है। साथ ही में इसके जो ग्राफिक्स है ना वो भी ठीक ठाक है, मतलब इतने ज्यादा बढ़िया भी नहीं है तो इतने ज्यादा बेकार भी नहीं है। तो अगर आपके पास हाई एंड PC नहीं है ना तो भी ये गेम आपके PC में अच्छे से काम करेगा। तो भाई मैं तो इतना ही बोलूंगा कि अगर आपको एनिमे टाइप का कोई सोल्स लाइक गेम खेलना है ना तो कोड वेन आप जरूर से ट्राई करना। ये गेम भी आपको स्टीम के ऊपर देखने को मिल जाएगा। तो चलो यार हम मूव करते हैं इस लिस्ट के फाइनल गेम की तरफ। तो यार इस लिस्ट का जो फाइनल गेम है वो है मॉर्टल शेल। तो भाई अगर आपको फ्यूचरिस्टिक सोल्स लाइक गेम्स पसंद नहीं है, एनिमे वाले सोल्स लाइक गेम्स पसंद नहीं है, तो भाई आपको चाहिए क्या? अगर आपको एक ऐसा गेम चाहिए जो कि बहुत ही ज्यादा सिमिलर है dark souls से, तो भाई फिर आपको मॉर्टल शेल ट्राई करना चाहिए। क्योंकि यार ये जो मॉर्टल शेल गेम है ना, वही एकमात्र ऐसा गेम है जो कि बहुत ही ज्यादा सिमिलरिटीज रखता है dark souls फ्रेंचाइजी से। अब भले वो गेम प्ले हो, भले वो एनवायरनमेंट हो, भले वो ग्राफिक्स हो, हर एक चीज़ आपको सिमिलर देखने को मिलेगी dark souls फ्रेंचाइजी से। तो अगर आपको कुछ यूनिक ट्राई नहीं करना, आपको सिर्फ ओरिजिनल सोल्स लाइक गेम ही खेलना है, तो भाई आपको मॉर्टल शेल जरूर से ट्राई करना चाहिए। ये गेम आपको स्टीम एंड एपिक गेम्स के ऊपर देखने को मिल जाएगा। वैसे तो ये गेम एक बार एपिक गेम्स के ऊपर फ्री भी आ चुका है, लेकिन अगर आपने क्लेम नहीं किया तो कोई बात नहीं है, आप फिर से क्लेम कर लेना सिक्सटी नाइन रुपीज़ दे के स्टीम के ऊपर। ये गेम बहुत ही ज़्यादा चीप हो जाता है जब सेल आती है स्टीम के ऊपर, तो अगर आपने नहीं खरीदा तो खरीद लेना, बहुत ही बढ़िया गेम है। इस गेम को डेवलप किया था एक इंडी स्टूडियो ने। तो अब देख लो कि जो इंडी स्टूडियोज है ना वो भी कितने अच्छे अच्छे गेम्स बना सकते हैं। तो भाई अगर आपको इजी गेम्स पसंद नहीं है, आपको कुछ तूफानी करना पसंद है, तो इस लिस्ट के अंदर दिए गए पांचों गेम जरूर से ट्राई करना। और मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि आपने कितने कीबोर्ड तोड़े।
तो आई होप कि यार ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।